राजस्थान में आतंकियों के छुपे होने की सूचना मिली है। इसके बाद प्रदेश में पुलिस और खुफिया एजेंसियों को सतर्क कर दिया गया है। जानकारी मिली है कि आतंकी दो की संख्या में हैं और राजधानी Jaipur में छिपे हैं। आशंका है कि शहर में घुसे आतंकी यहां से गुजर रही तेल लाइनों पर हमले कर सकते हैं। इस खुफिया सूचना के आधार पर पुलिस के आला अफसर अलर्ट हो गए हैं और इसे लेकर व्यवस्थाएं चाक चौबंद रखने के निर्देश दिए गए हैं। दरअसल पिछले महीने ही जैसलमेर से एक पाकिस्तानी संदिग्ध नागरिक को एयरबेस में घुसपैठ करते पकड़ा गया था। इसके बाद सुरक्षा एजेंसियां सतर्क हो गई थी। पकड़े गए पाकिस्तानी हिंदू नागरिक का नाम पुरखाराम भील था, जिससे बाद में भारतीय सुरक्षा एजेंसियों ने पूछताछ भी की। पुलिस के अनुसार आरोपित वायुसेना परिसर में घुसने का प्रयास कर रहा था। इसी दौरान वह सुरक्षा कर्मियों की नजरों में आ गया और उन्होंने उसे पकड़ लिया। तलाशी में उसके पास से श्री गंगानगर में बना आधार कार्ड और पाकिस्तान का पासपोर्ट मिला था। गौरतलब है कि हाल ही पाकिस्तानी हसन खान भी दक्षिणी सीमा की तारबंदी कूदकर राजस्थान आया था। इसके अलावा कुछ माह पहले तीन युवक पाकिस्तान से जैसलमेर में उत्तरी सीमा की तारबंदी कूदकर आ गए थे। गांव वालों को संदेह होने पर तीनों को पकड़ लिया गया था। आतंकी पठानकोट एयरबेस पर हमले कर चुके हैं और सुरक्षा एजेंसियों की माने तो सीमा क्षेत्र के नजदीकी एयरफोर्स स्टेशन पर भी आतंकियों की हमेशा नजर रहती है। वहीं कुछ माह पहले पकड़ में आए पाकिस्तानी नागरिक हसन खान ने पूछताछ में बताया कि पाकिस्तान से भारत में घुसपैठ कराने वाले कई गिरोह सक्रिय हैं। ऐसे ही एक गिरोह को उसने भारत की सीमा में प्रवेश कराने के लिए पांच हजार रुपए दिए थे। अब Jaipur में दो आतंकियों के होने की सूचना पुलिस प्रशासन के लिए सिर दर्द बन चुकी है।